नमस्कार विद्यार्थियों, आज के इस इंफॉर्मेटिव वीडियो के माध्यम से मैं आपके साथ एक छोटी सी इंफॉर्मेशन शेयर कर रहा हूँ। चाहे आप class 11th के स्टूडेंट हो या class 12th के स्टूडेंट हो, चाहे आप CBSE board के स्टूडेंट हो या फिर किसी भी स्टेट बोर्ड के आप स्टूडेंट हो, आप सभी के लिए आज की जो ये दो या तीन मिनट की वीडियो काफी हेल्पफुल रहने वाली है, इसलिए इस वीडियो को आपको अच्छे से पूरा देखना चाहिए। अगर मैं बात करूँ CBSE board के स्टूडेंट की, तो ये आपको भी पता है CBSE board में आपकी बार अच्छी खासी संख्या में ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चंस हमको एग्जाम में देखने को मिलेंगे। तो जो बच्चे elements of mathematics foundation book पढ़ते हैं उनके लिए अगर मैं बात करूँ तो एलिमेंट्स ऑफ मैथमेटिक्स का चैप्टर जैसे ही खत्म होता है तो उस चैप्टर के खत्म होने के तुरंत बाद एमसीक्यू क्वेश्चंस की सीरीज आपको देखने को मिलती है। ओके, अब इनका सॉल्यूशन मैंने प्रोवाइड करवा रखा है। अब गौर से सुन लो मेरी बात, कई बच्चे क्या कमेंट करते हैं, कई बच्चे बोलते हैं कि सर ये जो एमसीक्यूज क्वेश्चंस दे रखे हैं एलिमेंट्स के चैप्टर के लास्ट में, इनके सॉल्यूशन प्रोवाइड करवाइए। ठीक है, अच्छी बात है, करवा देंगे, करवाने की चीज है। लेकिन कई ये भी कमेंट करते हैं कि सर इनको ट्रिक के साथ सोल्व करवाइए ताकि हमारा टाइम बच सके। ये बात ठीक है कि हाँ आपका टाइम बच जाएगा अगर आपको ट्रिक मिल जाए तो, लेकिन हकीकत ये है बेटे कि मैथ में कोई ट्रिक हकीकत में होती ही नहीं है। जो आप सब्जेक्टिव मेथड पढ़ रहे हैं ना, उस सब्जेक्टिव मेथड में आप इतने पारंगत हो जाइए कि उस ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को सोल्व करने में आप एक मिनट से ज्यादा टाइम ना लगाए। जो आपका सब्जेक्टिव मेथड है उसका आप इतने अच्छे से रिकॉल कीजिए, उस मेथड पर बेस्ड इतने ज्यादा क्वेश्चन सोल्व कीजिए ताकि आपको स्टार्टिंग में तो खैर टाइम लगेगा, सीख रहे हैं आप, उसके बाद जब आप उसका रिवीजन कर रहे हैं तो एज ए रिवीजन आपको उस क्वेश्चन को सोल्व करने में केवल और केवल एक मिनट का टाइम लगे। आप उसको रफली या ओरली कैसे भी सोल्व करो, एक मिनट से ज्यादा टाइम नहीं लगना चाहिए। रफली इसलिए क्योंकि उस ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चंस का आपने कैसे सॉल्यूशन किया, उसका सब्जेक्टिव मेथड क्या रहा, कोई देखने वाला नहीं है। ठीक है, तो आप वहां पे आप इस क्वेश्चन को सोल्व करके अपना टाइम बचा सकते हैं, और ऐसा तभी संभव है जब उस सब्जेक्टिव मेथड में आप अच्छे से निपुण हो जाए, पारंगत हो जाए। मतलब इतना अच्छे से रिवीजन कीजिए, रिवीजन करोगे तो आप उस स्थिति में आ जाओगे कि उस क्वेश्चन को एक मिनट में आप सोल्व कर पाओ। फिर भी, फिर भी मैंने कुछ वीडियो में आपको ट्रिक बताई है, अब ये कहां मिलेंगी और इनका सॉल्यूशन कहां मिलेगा तो उसको भी सुन लीजिए। जो मेरा दूसरा चैनल है Rise Your Mathematics, R I S E Y O U R M A T H M A T I C S, इस चैनल का लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। उस चैनल पर आप विजिट कर सकते हैं, वहां पे आपको इन एमसीक्यूज के सॉल्यूशन प्रोवाइड करवा रखे हैं। कई चैप्टर के मैंने नहीं करवा रखे हैं, अधिकांश चैप्टर के करवा रखे हैं, तो जिनके करवा रखे हैं तो वहां पे आपको मिल ही जाएंगे। ठीक है, और ये जो एमसीक्यूज हैं इनको मैंने कुछ क्वेश्चंस को ट्रिक के साथ भी बता रखे हैं और कुछ क्वेश्चंस को सब्जेक्टिव मेथड के साथ, लेकिन कम टाइम में कैसे करें इस जानकारी के साथ भी बता रखा है। ठीक है, तो वहां पे विजिट करके आप इनको वहां से आप देख सकते हैं।
और कई शॉर्ट ट्रिक के वीडियो मैंने अलग से बना रखे हैं जो कि एमसीक्यू जो क्वेश्चन है इन पर बेस्ड नहीं है। मतलब जैसे कि मैं बात करूं इंडेफिनिट इंटीग्रल्स की है ना, तो इसमें जितने भी ट्रिक के वीडियो बन सकते थे वो मैंने वहां पे बना रखे हैं। ओके, तो उसी चैनल पे आपको वो वीडियो भी मिल जाएंगे। अब बात करूं मैं जो भी CBSE board के अलावा जो स्टूडेंट है या फिर जो एलिमेंट्स ऑफ मैथमेटिक्स नहीं पढ़ रहे हैं उनके अलावा जो स्टूडेंट है, तो उनके लिए भी वो चैनल जिस पर मैंने वीडियो अपलोड कर रखे हैं वो वीडियो काफी आपकी हेल्पफुल रहने वाले हैं। अगर मान लो आप किसी स्टेट बोर्ड के स्टूडेंट हैं तो हो सकता है आपके स्टेट बोर्ड एग्जाम में जो mcqs क्वेश्चन है वो ज्यादा ना आए या एक भी ना आए, लेकिन आप जब भी 11th या फिर 12th based जो भी एग्जाम दोगे जिसमें ये मैथ आपके काम आए, ये टॉपिक आपके काम आए, तो उस टाइम ये वीडियो आपकी हेल्प करेंगे। इसलिए मैंने स्टार्टिंग में ही बोला था कि ये वीडियो 11th और 12th के जितने भी स्टूडेंट हैं, चाहे आप CBSE board के हो या फिर अदर स्टेट बोर्ड के हो, कोई भी स्टेट बोर्ड के हो, सभी के लिए हेल्पफुल थे। तो वो रीजन यही था बताने का। और साथ के साथ एक इंफॉर्मेशन ये कि उस चैनल पर जब आप वीडियो देखो और आपको अच्छे लगे कि हाँ हम यहां से कुछ ना कुछ सीख के जा रहे हैं, तो आपका ये फर्ज बनना चाहिए कि उस चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कीजिए। तो यही इंफॉर्मेशन मेरे को आपको देनी थी। Thank you, best of luck.